Hello everyone, welcome to ricesmarthindi YouTube channel with Sonam Goyal. और जैसे कि आप जानते हैं कि आज है संडे और संडे होती है राइस स्मार्ट के प्लेटफॉर्म पर हम लोगों की जीएस की मैराथन जो शुरू होती है मेरे से। और जैसे कि आपको पता ही है कि मैं यानी आपकी हिस्ट्री मेंटोर, इसीलिए हम लोग आज इस सेशन में कुछ नए टाइप के क्वेश्चंस जो है डिस्कस करने जा रहे हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आप सब वक्त से पहले ही यहाँ पहुँच चुके हैं और यहाँ पर क्लास को आप इंजॉय कीजिए और क्लास को काफ़ी हद तक हम डिस्कशन करेंगे, कैसे हम अपना पार्टिसिपेशन दीजिएगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं नया session with new question. So are you ready guys? तो फटाफट से सबको बता दीजिए भाई क्लास हो रही है तो टाइम से जुड़ जाए। तो चलते हैं हम आगे के सेशन की और, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी जानकारी जो आप सभी के लिए यहाँ पर मैं इस प्लेटफॉर्म पर देना चाहूँगी भाई, क्योंकि काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो अक्सर ये बोलते रहते हैं कि वो चाहते हैं कि एसएससी का ऐसा प्रॉपर बैच जिसमें वो लोग तैयारी कर सके हमारे साथ राइस स्मार्ट के साथ, ठीक है। तो भाई यहाँ पर राइस स्मार्ट एप्लीकेशन पर एसएससी कंप्लीट सॉल्यूशंस बैच है, ठीक है। जो भी स्टूडेंट्स इसमें इंटरेस्टेड है वो एप्लीकेशन पे जाकर हम लोगों से कांटेक्ट कर सकते हैं इस नंबर पर, ठीक है। इस नंबर पे कांटेक्ट करने के बाद आपका प्रॉपर बैच आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया जा रहा है, जिसमें तीन घंटे यहाँ पर लाइव क्लासेस होंगी, जिस लाइव क्लासेस में डेढ़ डेढ़ घंटे के आपको यहाँ पर स्लॉट में दो क्लासेस प्रोवाइड की जाएगी, जिसके साथ आपको मिलेगा स्टडी मटेरियल, यानी हर एक प्रॉपर टॉपिक का, हर सब्जेक्ट में हर एक टॉपिक का आपको पूरा का पूरा नोट्स प्रोवाइड किया जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर क्लास के दौरान, क्लास के एंड में हम देखेंगे डेली, ठीक है, क्लास टेस्ट किया जाएगा, जिस क्लास टेस्ट के थ्रू आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। इसके अलावा <clears throat> यहाँ पर आप देखेंगे कि क्लास टेस्ट में ही तैयारी नहीं, बल्कि एक सप्ताह के अंत होने के पश्चात, यानी at the end of the week भी आप यहाँ पर एक टेस्ट देंगे, जिसके दौरान आपकी तैयारी चलती रहेगी जो आपने पूरे वीक में पढ़ा होगा, ठीक। और इतना ही नहीं, मंथली बेस्ड एग्जाम भी होगा, यानी पूरे मंथ में जो आपने कवर किया होगा उसके बेस पर टेस्ट होगा और एट लास्ट हमारा होगा सेमेस्टर टेस्ट। साथ ही साथ यहाँ है डाउट क्लियरिंग सेशन, जिसमें आपके डाउट्स क्लियर किए जाएंगे, चाहे वो कोई भी सब्जेक्ट हो, कितनी बार भी आपको लगता है कि वो डाउट है तो वहाँ आपको क्लियर कराने की पूरी कोशिश है, ठीक है, कोशिश क्या करना है, ठीक है। और साथ ही साथ हर सब्जेक्ट की हर सब्जेक्ट की जेनेरिक वीडियो, यानी हर सब्जेक्ट की जितनी भी सारी मुख्य जानकारी है वो जेनेरिक वीडियो के माध्यम से आपको यहाँ पर एप्लीकेशन पे मिलेगी। तो देरी किस बात की, इतना अच्छा यहाँ पर ऑफर है, ठीक है। तो फटाफट से इस पे आप अपना वो कर सकते हैं ताकि आप एक प्रॉपर बैच के साथ तैयारी कर सकें अपनी एसएससी की। और अगर आप चाहते हैं इसमें कोई भी पर्टिकुलर या कोई डिस्काउंट, तो फटाफट से यूज़ कीजिए मेरा कोड एस जी फाइव हंड्रेड, जिससे आपको मिलेगा एक अच्छा खासा डिस्काउंट। ठीक है, तो चलते हैं, आगे बढ़ते हैं, प्रस्थान करते हैं क्लास की और, और जिसको भी ये चाहते हैं जो स्टूडेंट्स, वो आगे इस जानकारी को फॉरवर्ड कर दीजिए। ठीक है, तो चलते हैं आगे मैराथन की और, जहां पे पहला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर आ चुका है स्क्रीन पर, which is the oldest Veda, सबसे पुराना वेद कौन सा है? ठीक है, यजुर्वेद, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। अगर हम वेदों की बात करते हैं तो यहाँ पर जब वेदों की रचना यहाँ जो हुई है, जो चार वेद हमारे भारत में माने जाते हैं, उन चार में से सबसे पहला, ठीक है, सबसे पुराना जो वेद है, ठीक है, यहाँ कहा जा रहा है, कोई बात नहीं, कलर की आवश्यकता है बदलने की, ठीक है, सबसे पुराना वेद उत्तर हो जाएगा हमारा ऋग्वेद, क्योंकि क्रमानुसार माना जाता है, जैसे ऋग्वेद, फिर सामवेद, फिर यजुर्वेद और फिर अंत में अथर्ववेद। ठीक है, तो सबसे पुराना ऋग्वेद हो जाता है, जिसे कहा जाता है, इसे अगर हम आधार पे माने तो इसे क्या कहा जाता है, मंत्रों का संग्रह, यानी इसमें हमें नजर आते हैं मंत्र। आज हम हिंदू धर्म में देखते हैं कि हमारे धार्मिक प्रक्रिया के दौरान मंत्रों का उच्चारण किया जाता है। वो सभी जो मंत्र हमें संकलित नजर आते हैं, यानी उनका जो कंपाइलेशन हमें जिस टेक्स्ट में मिलता है वो कौन सा होता है, ऋग्वेद में मिलता है। ठीक है, तो याद रखिएगा। साथ ही साथ ऋग्वेद की बात करते हैं तो ऋग्वेद जो है दस मंडल में विभाजित है। ठीक है, कितने मंडल में विभाजित है, दस मंडल। आप जानते हैं कि ये जो दस मंडल हैं यानी दस किताबें हैं, जिसके माध्यम से यहाँ पर काफ़ी चीज़ों की जानकारी हमें मिलती है। साथ ही साथ एक हज़ार अट्ठाईस इसमें सूक्त हैं और मंत्रों की बात की जाए तो दस हज़ार पाँच सौ अस्सी लगभग इसमें मंत्र बताए जाते हैं। ठीक है, इसके अलावा इसका जो तीसरा मंडल है उसमें बात की गई है सत्यमेव, सॉरी इसे बात की गई है गायत्री मंत्र की। ठीक है, यहाँ पर हमें नजर आता है इसमें गायत्री मंत्र। ठीक है, गायत्री मंत्र हमें किसमें मिलता है, याद रखना है, गायत्री मंत्र मिलता है हमें तीसरे मंडल से। साथ ही साथ अगर इसके नवे मंडल की बात करते हैं तो नवा मंडल अर्पित किया जाता है सोमदेव को। ये प्रश्न आता है दरअसल, ठीक है, सोमदेव को अर्पित, इसलिए याद रखना कि कौन सा मंडल मतलब जो है सोम मंडल माना जाता है, तो उत्तर हो जाता है नवा मंडल, इसे कहते हैं सोम मंडल। ठीक है, क्योंकि आप जानते हैं कि जो आर्यन थे जिन्होंने वेदों की रचना की, आप जानते हैं कि वेदों का मतलब जो रचना की है उसके दौरान बताते हैं कि किसकी पूजा करते थे, प्रकृति पूजा। यानी जितने भी हम देखते हैं कि इंद्र, अग्नि, वरुण, इन सब की ये पूजा आराधना करते थे, जिनमें से सबसे महत्वपूर्ण देवता इनके माने जाते थे इंद्र। इसका भी उल्लेख ऋग्वेद में सबसे ज्यादा किया गया है। तो इस आधार पर हमारा सबसे पुराना वेद कौन सा है? ऋग्वेद, ये हमारा उत्तर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और आपके सामने जो आ चुका है, in whose books is the information about the time of Harsh contain. Harsh के समय की सूचनाएं किसकी पुस्तकों में निहित हैं? ठीक है, आप यहाँ ऑप्शंस क्या दिए गए हैं? हरिसेन, कलहन, कालिदास या नन ऑफ these. अगर यहाँ पर बात की जाए तो इन लोगों की, तो हो सकता था जब जब पॉसिबल होता है इसमें ऑप्शंस में होते दो। ठीक है, जैसे हम बात करते हैं हर्षवर्धन, ठीक है, यहाँ बात की जा रही है हर्षवर्धन। दरअसल यहाँ पर जो हरिसेन बताए गए हैं, ठीक है, हरिसेन हर्षवर्धन के दरबारी कवि नहीं थे। ठीक है, और अगर वही कलहन की बात करते तो उन्होंने कश्मीर का इतिहास लिखा हुआ है। कालिदास अगर हम बात करते हैं तो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के काल में हमें नजर आते हैं। ठीक है, हरिसेन की बात करते हैं तो हमें नजर आते हैं समुद्रगुप्त के काल में, लेकिन यहाँ पर बाणभट्ट का जिक्र नहीं किया गया। हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे कौन? दरबारी कवि बाणभट्ट, जिन्होंने रचना लिखी थी। जिन्होंने किसकी रचना लिखी थी आप जानते हैं, इन्होंने यहाँ पर एक सेकेंड, ठीक है, इन्होंने लिखा था यहाँ पर हर्षचरित्र, हर्षचरित्र और कादम्बरी, ठीक, इनकी रचना। और दोनों ही अगर बात करते हैं तो दोनों ही उल्लेख करती हैं किताबें किसके बारे में जिक्र करती हैं, हर्षवर्धन के बारे में, हर्षवर्धन का उल्लेख करती हैं। ठीक है, तो वही हर्षवर्धन का एक और हम लोगों को उल्लेख मिलता है, वो किससे मिलता है? ये तो हो गया आपका एक। नंबर दो हमें मिल जाता है किससे, जो इनके समय में आते हैं चीनी यात्री। कौन थे चीनी यात्री? ह्वेन सांग। ठीक, याद रखिए नाम बहुत इंपॉर्टेंट, ह्वेन सांग। एक फाहियान थे, एक ह्वेन सांग, बड़े फेमस चीनी यात्री रहे हैं, चाइनीज ट्रैवलर रहे हैं ये लोग। ठीक है, और इन्होंने जो किताब लिखी थी वो किताब इनकी कौन सी थी? सी यू की, सी यू की, जहां पर ये भारत में एजुकेशन के पर्पज से, शिक्षा के माध्यम, मतलब शिक्षा के लिए बौद्ध ग्रंथ के जो कहते हैं ना शिक्षा को लेने के लिए, उनके बारे में जानने के लिए, बौद्ध धर्म के स्थलों को विजिट करने के लिए ये भारत में उस उद्देश्य से आते हैं। लेकिन उस समय भारत में शासन हो रहा था किसका, चल रहा था हर्षवर्धन का। तब इन्होंने बहुत अच्छे से बताया और हर्षवर्धन द्वारा ऑर्गेनाइज की गई, आयोजित की गई थी कन्नौज असेंबली, ठीक है, कन्नौज सभा, जिसमें जाते हैं हुएंग सांग को यहाँ पर मौका दिया गया था कि बौद्ध धर्म को ये प्रस्तुति करे। तो इस तरह से हमें दोनों ग्रंथ, लेकिन यहाँ पर क्योंकि दोनों में से किसी का भी जिक्र नहीं है तो उत्तर हो जाता हमारा नन ऑफ these, ठीक है। अगर इनमें से एक भी होता तो वो हमारा एक्सपेक्टेड आंसर होता। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इसी के साथ among the following dynasties the oldest dynasty was, निम्न राजवंशों में सबसे पुराना राजवंश था चालुक्य, पल्लवा, राष्ट्रकूट, सातवाहन। अब यहाँ पर इनमें से भी सबसे पुराना माने जाते हैं, जैसे कि हम देख रहे हैं कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट डायनेस्टी। अगर इंपॉर्टेंट की बात करूँ तो लगभग ये सभी डायनेस्टीज की हम बात करते हैं जो प्राचीन काल के इतिहास पर यहाँ पर क्या डालते हैं, मतलब एक प्रकाश डालते हैं, ठीक है। तो उनमें से आ जाते हैं हम लोग एक यहाँ पर डायनेस्टी का नाम लिखा है सातवाहन, क्योंकि बात करते हैं अगर हम चालुक्य की, पल्लव, राष्ट्रकूट की, ठीक है, तो ये वंश हमें नजर आते हैं मौर्य, मतलब सॉरी गुप्त उत्तर काल में, ठीक है, यानी गुप्त के बाद वाला जब काल आता है। लेकिन अब जब हम बात करते हैं कि गुप्त से पहले, गुप्त साम्राज्य से पहले आता है मौर्य उत्तर काल, यानी मौर्यों के बाद उसमें ही उद्भव हम देखते हैं, उदय होता है, मतलब हमारे को भारत में कई सारे राजवंश देखने को मिलते हैं जहाँ दक्षिण की ओर शासन कर रहे थे सातवाहन, ठीक है। तो यहाँ पर सातवाहनों की अगर हम बात करते हैं, ठीक, सातवाहन की, तो सातवाहन के जो हमें यहाँ संस्थापक नजर आते हैं, ठीक, संस्थापक, उनका नाम था सिमुक, ठीक। और ये जो है भारत पर लगभग ये जो है यहाँ पर शासन करते हैं 300 साल। इस वंश ने भारत, दक्षिण भारत क्षेत्र पर लगभग 300 साल जो है शासन किया था भारतीय इतिहास में, जहां पर इनकी राजधानी कहाँ की, मतलब कहाँ से ये लोग शासन करते हैं, इनकी राजधानी मानी जाती है प्रतिष्ठान, जिसे कहा जाता है पैठान, ठीक है। और इतना ही नहीं बल्कि अगर हम बात करते हैं कि सातवाहनों की, तो इसके जाने माने शासक जो जिसे कहा जाता है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर इनके एक तेईसवें शासक थे जिनका नाम था गौतमी पुत्र शातकर्णी, बहुत ही पावरफुल रूलर माने जाते थे। और सातवाहनों से अगर हम बात करते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो एक क्वेश्चन यहाँ पर जो बनता है सातवाहनों से जो पूछा जाता है कि भारत में सीसे के सिक्के किसने चलाए थे, तब उत्तर होता है सातवाहनों ने। तो ये सातवाहनों की विशेषता थी, ठीक है। सातवाहनों ने, सातवाहनों ने भारत में सीसे के सिक्के चलाए। ठीक, यानी यहाँ पर जो महत्वपूर्ण जानकारी हो गई है वो क्या है, आपके सीसे के सिक्के। इसे इसको हम करते हैं हाईलाइट। और जैसे कि मैंने बताया कि गौतमी गौतमीपुत्र शातकर्णी क्योंकि एक बहुत ही पावरफुल रूलर थे जिन्होंने काफ़ी हद तक ऊंचाइयों तक सातवाहन की प्रतिष्ठा को मेंटेन कर दिया, स्थापित कर दिया था। तो वहाँ पर आप जानते हैं इनके नाम के आगे जिस तरह से गौतमी लगा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ इतिहासकार, क्योंकि कई ऐसे शासक थे सातवाहनों में जिन्होंने अपने नाम के आगे अपने माता का नाम लिया हुआ है, तो उनका कहना था कि इनका समाज जो था वो मात्र सत्तात्मक समाज हुआ करता था। तो इनमें से अगर हम कहते हैं तो सबसे पुराना इनमें से इनमें से सबसे पुराना सातवाहन वंश था, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये कब होते हैं, मौर्योत्तर काल में, और बाकी ये जो हमें नजर आते हैं, ठीक, बाकी हमें नजर आते हैं जो ये गुप्तोत्तर काल में, ठीक है। तो चलते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो आपके सामने आ चुका है। The Bhakti movement was started, भक्ति आंदोलन का प्रारंभ किया गया by Alvar saint, Sufi saints, Surdas, Tulsidas. तो भाई बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। सबसे पहली बात, क्योंकि आप जानते हैं कि भक्ति आंदोलन पर बहुत सारे क्वेश्चंस को देखा जाए तो एसएससी में अक्सर जो है फोकस किया जाता है, इसीलिए इस क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि अब तक हम बात करते हैं पर्टिकुलरली भक्ति आंदोलन में काफ़ी सारे संतों पर क्वेश्चन पूछते हैं। एक नया प्रश्न यहाँ जो हमें नजर आ रहा है वो क्या, कौन से जो है आ, मतलब किन के द्वारा जो शुरू किया जाता है। तो यहाँ पर हम जिक्र करते हैं अलवार संत, जो आपको नजर आ रहा है ऑप्शन ए में, ठीक है, अलवार संतों द्वारा। दरअसल कहते हैं कि भारत में जहां पर छठी शताब्दी में हमें नजर आते हैं, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में हमें नजर आते हैं, आ, मतलब बौद्ध धर्म और जैन धर्म जो एक समय तक काफी लंबे अरसे तक इन्होंने भारत में अपना एक स्थान कायम रखा था। हालांकि छठी शताब्दी ईसा पूर्व में इतना ही नहीं है, अन्य धर्म भी आते हैं, वैष्णव धर्म भी आता है, जहाँ पर जो है शैव धर्म भी आता है, ठीक है, शक्ति धर्म भी आते हैं। तो वैसे ही अगर हम देखते हैं कंपैरेटिवली जो सबसे ज़्यादा प्रभावित जो समाज में हम देख रहे थे जिसका जो प्रभाव था वो हमें बौद्ध धर्म नज़र आता है, जैन धर्म नज़र आता है। लेकिन वहीं पर भारत में आठवीं शताब्दी ईसा से हम देखते हैं कि भारत में एक नई लहर आती है भक्ति आंदोलन की, जिसकी शुरुआत करते हैं भारत में, यानी दक्षिण भारत में अलवार संतों का समूह, ठीक है। तो हम देखते हैं कि ये जो भक्ति आंदोलन था, भक्ति आंदोलन दरअसल जो नींव रखने वाले थे, वहीं पर अगर हम बात करते हैं तो उत्तर और दक्षिण में, उत्तर भारत में और दक्षिण भारत में अलग-अलग लोगों के द्वारा प्रभाव दिया गया था। जैसे कि हम बात करते हैं उत्तर में तो वहां पर नाम आता है रामानंद जी का, ठीक है, और जब हम दक्षिण में बात करते हैं तो नाम आता है किसका, रामानुज का। आप जानते हैं दरअसल ये आंदोलन की शुरुआत दक्षिण से उत्तर की ओर ही गई थी, ठीक है। तो कहा जाता था कि भारत मतलब दक्षिण भारत में लगभग चौदह अलवार संत थे, जिनमें से बारह को बहुत महत्वपूर्ण मान के उनका जिक्र किया गया है। तो उन बारह अगर संतों की बात की जाए, अलवार संतों की बात की जाए, ठीक है, उनमें से कुछ बहुत जो हैं नाम मतलब आप कह सकते हैं बहुत इम्पोर्टेंट भी थे। जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर आप नाम लिख सकते हैं, पोईगई, बुत्तार, ठीक है, पेयलवार, ठीक है, कुलशेखर, इसके साथ साथ अंडाल, इसके साथ साथ मधुर कवि। ये कुछ एग्जाम्पल्स मैंने आपको बताए हैं जो मतलब आप कह सकते हैं कि अलवार संतों में से हुए थे। इनमें से आप कह सकते हैं कि अंडाल जो थी वो एक ऐसी थी जिन्हें कहा जाता था महिला संत। ये इनमें से एकमात्र महिला संत थी जिन्होंने अपना स्वप्न में, मैं कहते हैं इन्होंने स्वप्न में जो है आ, इन्होंने अपना भगवान के साथ जो है विवाह देखा था। कहा जाता है कि भक्ति आंदोलन की शुरुआत इस विचार के साथ की गई थी कि दरअसल कर्म, ज्ञान और भक्ति के साथ मिल सकता है मोक्ष। या मैं कोई धर्म को लेकर बात नहीं करना चाह रही हूँ या कोई प्रवचन नहीं, बट ये जो बताया जाता है स्टडीज के थ्रू। तो कहते हैं कर्म की बात बहुत पहले जो है गीता में जिस तरह से उसको उल्लेख किया गया है, ज्ञान का उल्लेख हमें उपनिषदों में नजर आता है, क्योंकि हम देखते हैं कि वेदों में जो जिस तरह से धार्मिक कर्म कांड की बात की गई है, लेकिन वहां पर ज्ञान की बात नहीं। तो ज्ञान और दर्शन हमें नजर आता है कहाँ पर, उपनिषद में, शंकराचार्य के दर्शन में। लेकिन अब रह गया भक्ति। तो इन्होंने कहा कि भक्ति के लिए जिस तरह से मतलब एक नया तरीका अपनाया, जहाँ पे इन्होंने भक्ति को अपना माध्यम माना मोक्ष का। ये वो काल आठवीं सदी में मतलब जो है शुरुआत हो चुकी थी। और इनका कहना है जो ये अलवार संत थे, ठीक है, ये कौन होते थे, एकेश्वरवादी, जो एक ईश्वर पर विचार रखते थे, जिनका मानना था एक ईश्वर। ये बहुईश्वरवादी यानी पॉलिथिज्म, बहुत सारे गॉड्स को नहीं मानते थे, ठीक है। और इतना ही नहीं बल्कि आप जानते हैं कि दरअसल ये जो अलवार होते थे ये किसके फॉलोवर होते थे, विष्णु के।
भगवान विष्णु के फॉलोवर। तो वहीं दूसरी ओर दक्षिण में एक और हमें नजर आता है क्या, नयानार, एक और यहाँ पर धार्मिक समूह नजर आता है नयानार, जो फॉलोवर्स होते हैं किसके, शिव के, शिव के अनुयायी। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं काफी सारी जो बातें हैं यहाँ पर, ठीक है। और ये भी आपके लिए एक इम्पॉर्टेंट है, इनमें से दिए गए किस ऑप्शन में जो है कौन सी महिला संत थी, तो वहां पर आप उत्तर बता सकते हैं अंडाल। इसी के साथ चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो आपके सामने है यहाँ पर, with which of the following movements was Gandhi not associated. निम्नलिखित में से किस आंदोलन से गांधी जी संबंधित नहीं है? तो यहाँ पर ऑप्शन है Khilafat movement, individual satyagraha, quit India movement, Swadeshi movement. यहाँ पर हमें बात करते हैं तो खिलाफत आंदोलन, जहां पर गांधी जी ने इसका सहयोग देते हुए इसके साथ एक आंदोलन शुरू कर दिया जिसे हम बोलते हैं असहयोग आंदोलन, यानी अगर हम बताते हैं तो यहाँ पर बात की गई थी बिल्कुल नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, ठीक है। तो ये हमारा सही है, ठीक है। अगर इंडिविजुअल सत्याग्रह, व्यक्तिगत सत्याग्रह, ये भी गांधी जी के द्वारा यहाँ पर हम कहते हैं कि लीड जो है ना किया गया, लेकिन इनका इन्वॉल्वमेंट बहुत रहा था और विचारधारा भी इनसे ही उत्पन्न हुई। तो वहीं पर अगर हम बात करते हैं quit India movement, again Gandhi ji ने यहाँ पर एक नारा देते हुए भाषण में बोल दिया था, जबकि इनकी गिरफ्तारी हो चुकी थी, पर ये किस आंदोलन दौरान नहीं थे, और वो था आपका स्वदेशी आंदोलन। क्यों? क्योंकि स्वदेशी आंदोलन होता है आपका 1905 में, 1905 ईसा में स्वदेशी आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन होता है। और 1905 में इस समय गांधी जी जो हैं साउथ अफ्रीका में, दक्षिण अफ्रीका में थे, क्योंकि भारत में इनका आना ही कब होता है, 9 जनवरी, 9 जनवरी 1915 को, क्योंकि हम जानते हैं कि 9 जनवरी को मनाया जाता है प्रवासी दिवस गांधी जी के आगमन पर, ठीक है, जब ये आते हैं भारत। तो 9 जनवरी 1915 को ये भारत में आते हैं, यानी इस दौरान ये मौजूद नहीं था। स्वदेशी आंदोलन जो चलाया गया था वो किस पर चलाया गया था, बंगाल विभाजन पर, बंगाल विभाजन पर, जिसकी अध्यक्षता जानते हैं ट्रियो, जानते हैं ट्रियो लीडर कहते हैं उन्हें, ट्रियो लीडर यानी तीन तरफ के जो तीन नेता थे और उनका नाम क्या था, लाल बाल पाल, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल, जिन्होंने इस आंदोलन के दौरान यहाँ पे बंगाल विभाजन को पूर्ण रूप से रोकने की कोशिश की। लेकिन बंगाल विभाजन का जो आदेश आ चुका था इस समय वाइसरॉय, क्योंकि ये प्रश्न बहुत पूछा जाता है कि इस समय वाइसरॉय कौन था, किसने ये प्रपोजल पास किया था, तो वो कौन था, लॉर्ड कर्जन। कौन होता है? लॉर्ड कर्जन था। और इतना ही नहीं, साथ ही साथ आप जानते हैं कि जहां इस आंदोलन को रोकने के लिए इन तीनों नेताओं ने जान लड़ा दी थी, वही रविंद्रनाथ टैगोर ने भी एक अच्छा खासा यहाँ पर लिखा था अमार सोनार बांग्ला, मेरा सोना बंगाल नामक की रचना करते हुए बंगाल के मतलब जो कहते हैं ना उनके सेंटिमेंट्स को, इमोशंस को बहुत अच्छे से लोगों के बीच में इसको रखा था, इसके माध्यम से, लेख के माध्यम से, जो बाद में जाकर बांग्लादेश का बनता है राष्ट्रगान, ठीक है, जो बांग्लादेश का बाद में होता है नेशनल एंथम, ठीक है। तो ये भी हम लिख सकते हैं कि ये भी पूछा जा सकता है रविंद्रनाथ टैगोर ने मतलब किस दौरान ये रचना लिखी थी, तो बंगाल विभाजन के दौरान रविंद्रनाथ टैगोर ने अमार सोनार बांग्ला की रचना की, ठीक है। और ये होता है बाद में जाकर क्या, बांग्लादेश का, बांग्लादेश नेशनल एंथम, राष्ट्रगान, ठीक। तो ये चीज़ आपको देखना है, पढ़ना है और समझना है, ठीक है। और इतने सब होने के बावजूद भी बंगाल विभाजन हो जाता है। जिस बंगाल विभाजन के बाद इसको पुनः जोड़ने की कोशिश की गई थी जब 1911 में तीसरा दिल्ली दरबार होता है और जॉर्ज पंचम महारानी मैरी आते हैं। घोषणा के तहत इसे दोबारा से जोड़ने की बात की गई, लेकिन एक बार जब दरार पड़ जाती है तो चीज़ें नहीं जुड़ती हैं, ठीक है। तो इसी के साथ चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पे, जो नया क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, क्या कहता है, the South Indian state which was famous for its naval power. वह दक्षिण भारतीय राज्य जो अपनी नौसैनिक शक्ति हेतु प्रसिद्ध था, चालुक्य, चोल, होयसला या फिर होयसल या फिर पांड्य। अगर बात करते हैं तो हम कैसे भूल सकते हैं कि भारत में, दक्षिण सुदूर भारत में हम लोग आ, मतलब तीन राज्य जो है संगम काल के नाम से भी जो जाने जाते थे, जहाँ पर कवियों का संगम होता था, जिसे हम बोलते थे पांड्य राज्य, चेर राज्य और चोल राज्य। तो चोल राज्य बहुत ही आगे जाकर एक ऐसा राज्य होता है, चोल साम्राज्य ऐसा साम्राज्य था जिसने काफी लंबे अरसे तक भारत में शासन किया था। यानी हम देखते हैं प्राचीन काल में जहाँ इसकी नींव रखी गई है, पूर्व मध्यकालीन तक हमें नजर आता है। जिस चोल वंश की अगर एक बात की जाए तो इसकी अद्भुत है, मतलब इसकी नेवी को लेकर जो हमें आ, मतलब यहाँ पर बताया जाता है इतिहासकारों द्वारा, जिस तरह से समझाया गया, बताया गया कि इसकी नेवी शक्ति बहुत ही ज़्यादा प्रबल थी। मतलब जानते हैं कि इनके रिसोर्सेज, मतलब जो भी स्रोत इतिहास मिलता है उसमें बताया जाता है कि किस तरह से इन्होंने जो आंतरिक व्यापार था उस पर अपनी पकड़ बनाने के लिए, विदेशी व्यापार पर पकड़ बनाने के लिए और अपनी नौसैनिक शक्ति को स्थापित करने के लिए बहुत एफर्ट्स किए। और ये काबिल, मतलब ये उस स्तर के थे जिन्होंने नौसैनिक शक्ति को बहुत ही मजबूत बना रखा था अपनी पावर को सेंट्रलाइज करने के लिए। ठीक है, तो हम लोग बात करते हैं चोल वंश जिसके संस्थापक कौन थे। यहाँ पर उत्तर के तौर पर आपका उत्तर हो जाएगा चोल वंश। ठीक है, यहाँ पर और जिसपे क्वेश्चन आता है अक्सर जब इसके संस्थापक की बात करते हैं तो नाम आता है विजयलया। ठीक है, ये नहीं है। ठीक है, विजयालय जो है इसका नाम है और इसका जो आ, मतलब राजधानी आ, मानी जाती है, इसकी जो कैपिटल है वो कैपिटल है इसकी तंजोर, जिसे आप तंजावुर के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, साथ ही साथ इसके जो जैसे कि हम बात कर रहे हैं नौसैनिक शक्ति को लेकर, तो नौसैनिक शक्ति को जो प्रतिस्थापित करने वाले थे वो कौन थे? महान शासक राजेंद्र चोल प्रथम और राजा राज चोल प्रथम। ठीक है, दरअसल मैंने उल्टा लिख दिया है, बट हाँ एक ही बात है, दोनों ही शासक पावरफुल थे, पहला और बाद में आने का क्रम है अलग है। ये राजा राज चोल है इस तरह से, ठीक, राजा राज चोल प्रथम। ठीक, तो आप जानते हैं दोनों ही पावरफुल थे। जहां पर बताया जाता है कि इन्होंने मतलब पल्लवों को आठवीं शताब्दी में पल्लवों को पराजित करके यहाँ पर तंजोर के पर इन्होंने बहुत ही बड़ा चोल साम्राज्य स्थापित किया था। ठीक है, और अपनी नौसैनिक शक्ति के आधार पर नौसैनिक शक्ति स्थापित की और अंतरराज्यीय या अंतर्देशीय आप बोल सकते हैं, अंतर्देशीय व्यापार पर पकड़ बनाई। ठीक है, काफी मजबूत है ये, तो इसीलिए इनकी सेना का कहते हैं कि इस समय इनका कंपीट करना इनको बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था। तो इसी के साथ चलते हैं हम आगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है यहाँ पे स्क्रीन पर। In the Hunter Commission report, special emphasis was laid on the development of, यानी क्या कह रहा है, हंटर कमीशन की रिपोर्ट में विकास पर विशेष जोर दिया गया था। अब ऑप्शंस क्या कहते हैं, to the education of girls, यानी बाल शिक्षा, बालिकाओं की शिक्षा को, टू हायर एजुकेशन उच्च शिक्षा, प्राइमरी एजुकेशन प्राथमिक शिक्षा और टेक्निकल एजुकेशन तकनीकी शिक्षा। तो यहाँ पर जब हम बात करते हैं किसकी, हम यहाँ पर बात कर रहे हैं हंटर कमीशन। हंटर कमीशन आपका जो आता है उसमें हम काल देखते हैं यहाँ पर अठारह सौ बयासी, ठीक है। और सर कहते हैं कि सर विलियम, विलियम विल्सन हंटर द्वारा जो है ये मतलब कहते हैं ना निर्देशित, मतलब जो डायरेक्ट किया जा रहा था, निर्देशित किया जा रहा था, लीड किया जा रहा था। जिस समय ये आता है, मतलब ये जिसके द्वारा भारत में लाया गया था, उस वाइसरॉय का नाम था लॉर्ड रिपन, ठीक, क्योंकि हम देख रहे हैं कि यहाँ पर रिपन का काल है 1880 से 84 यानी 82 ईसी के बीच शासनकाल में आता है। इसका मेन उद्देश्य क्या होता है, यहाँ पर जो वुड डिस्पैच आया था डलहौजी के काल में अठारह सौ चौवन में, उस वुड डिस्पैच की इंक्वायरी करने के लिए, ठीक है, तो उसको इन्वेस्टिगेट करने के लिए आया था। इसका यही मूल उद्देश्य हमें नजर आता है। साथ ही साथ वुड डिस्पैच जिस तरह से वर्नाकुलर लैंग्वेज के साथ अपनी प्राइमरी एजुकेशन यानी प्राथमिक एजुकेशन के कार्य को लेके साथ ही साथ अंग्रेजी शिक्षा पर फोकस करना चाह रहा था, बाल शिक्षा यानी सॉरी गर्ल्स एजुकेशन, बालिका शिक्षा यानी गर्ल्स एजुकेशन पे फोकस करना चाह रहा था, तो कितना टारगेट वो अचीव कर चुका है वो चीज़ पर देखने के लिए, इंक्वायरी करने के लिए, इन्वेस्टिगेट करने के लिए आते हैं कौन, ये हंटर कमीशन आता है। तो ये हंटर एजुकेशन कमीशन है, ठीक है। और इतना ही नहीं बल्कि आप जानते हैं कि यहाँ पर हंटर कमीशन न केवल प्राइमरी एजुकेशन पे फोकस कर रहा है बल्कि साइड बाय साइड ये कहीं ना कहीं जो है आपकी जो यहाँ पर आपको जैसे नज़र आ रही है हायर एजुकेशन, उच्च शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा, यहाँ पर हर तरह की शिक्षा पर ये नज़र डाले होते हैं। और एक शिक्षा भारत में किसके द्वारा लाई जाती है, ईसाई मिशनरी, यानी जो यहाँ पर मिशनरियों द्वारा जिस तरह से शिक्षा को यहाँ पर फैलाया जा रहा था उसकी भी जांच करने के लिए ये आए थे, ठीक है। तो प्राथमिक, प्राथमिक शिक्षा का आयोग वुड डिस्पैच, ठीक है, वुड डिस्पैच अठारह सौ चौवन में की जांच हेतु आता है, ताकि कितना इंप्लीमेंटेशन हो रहा है, यानी जो ये अपने लेकर आए थे, अपने आ, एक, मतलब एक्टिविटीज़ को लेकर आए थे, साथ ही साथ इनका जो इंटेंशन था, जो इनका उद्देश्य था, क्या वुड डिस्पैच ने अपने कार्य को पूरा किया या नहीं किया, उसकी जांच के लिए आते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर न केवल मैंने आपको बताया कि प्राइमरी शिक्षा यानी वो डिस्पैच, बल्कि आगे इन्होंने बहुत हद तक एजुकेशन को यहाँ इफेक्टिव बनाने के लिए काफ़ी हद तक इनिशिएटिव लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है। One of the following rulers who granted Diwani to the to the East India Company was. निम्नलिखित में से जिस एक शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्रदान की थी वह था, यानी अब यहाँ पर बात हो रही है बंगाल की दीवानी यानी फारूक सियार, शाह आलम प्रथम, शाह आलम द्वितीय, शुजाउद्दौला।
अच्छा प्रश्न है। और अब जब हम यहाँ पर बात कर रहे हैं तो ये किस दीवानी की बात कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर पहले है ईस्ट इंडिया कंपनी और दीवानी किसकी है ये भी बता देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स को यहाँ पर इस ये काफ़ी स्पष्ट रूप से नहीं मालूम है। तो दरअसल होता ये है कि ये है बंगाल की दीवानी, ठीक है, बंगाल की दीवानी इन that sense ये मत समझ लेना ये पागल वाली दीवानी है, ठीक है, नहीं। दीवानी दरअसल क्या है, यहाँ पर आप देख रहे हैं राजस्व विभाग है, ठीक है, यानी आप कह सकते हैं पैसे वाला विभाग, ठीक है। दरअसल दो इंपॉर्टेंट राजा की शक्ति होती है, एक होता है उसका राजकोष और दूसरी होती है उसकी सेना। यहाँ पर ये जो दो विभाग थे ना, बंगाल के दीवानी और निजामी, दीवानी होता है राजस्व विभाग और या निजामी होता है सैन्य विभाग। आप जानते हैं होता ये है कि दरअसल जब बक्सर का युद्ध होता है, बक्सर का युद्ध किस सन में होता है, 1764 में बक्सर का युद्ध, ठीक। जिस बक्सर के युद्ध में हमें नजर आते हैं यहाँ पर दो तरफ जो द्वंदी होते हैं, ठीक है। बंगाल की ओर से यहाँ पर था मीर कासिम और दूसरी तरफ अंग्रेजों की तरफ से बात करते हैं तो कौन थे, थॉमस मुनरो, ठीक, जो लीड कर रहे थे मतलब अंग्रेजों की तरफ से इस युद्ध को। तब कहते हैं कि यहाँ पर मीर कासिम अकेले नहीं थे, यहाँ पर उनका साथ कौन दे रहे थे, मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय, शाह आलम द्वितीय, ठीक है। और यहाँ पर उनका साथ दे रहे हैं कौन, एक और नाम आपको नजर आ रहा है, शुजाउद्दौला, शुजाउद्दौला। ये कौन हो गए, मुगल बादशाह या मुगल सम्राट। और दूसरे ये कौन है, अवध के शासक। अब आप कहेंगे कि इनका क्या रोल, दरअसल होता ये है कि जब अंग्रेजों ने यहाँ बंगाल में अपनी पकड़ अच्छी बनाई हुई थी ना व्यापारिक कार्यों के लिए, तो यहाँ पर मीर कासिम से पहले जाफर था, यानी कासिम के ससुर जी। बंगाल में नाम के राजा थे, कठपुतली तो जैसे बने हुए थे अंग्रेजों की, अंग्रेज अपनी मनमानी कर रहे थे बंगाल में। और बंगाल जो इतना समृद्ध राज्य था उसमें एक्टिविटी के अकॉर्डिंग काफी अच्छा फाइनेंस आता था। इसीलिए कहते हैं कि यहाँ पर जो अंग्रेजों के काम में जब लगने लगा कि जाफर के बाद जो कासिम गद्दी पर बैठा है वो अंग्रेजों के काम में अड़ंगी देने लगा, तो अंग्रेजों ने इसे हटाने के लिए यहाँ से क्या कर दिया, इनके लिए एक बनाया षड्यंत्र, और वो षड्यंत्र इन, इनको पता चल जाता है। इसी कारण ये मदद लेने जाते हैं इनसे।
अवध जाते हैं, लेकिन वहां बैठे कौन थे, इनके साथ बैठकर बात कर रहे थे मुगल बादशाह। तो इसी कारण यहाँ पर जब दोनों की बातचीत ही होती है कि कासिम ने जब अपनी बात रखी तो दोनों ही तैयार हो गए अंग्रेजों के विरुद्ध इसका साथ देने के लिए, यानी अंग्रेजों के अगेंस्ट इनका साथ देने के लिए, जिसके साथ बक्सर का युद्ध शुरू होता है। बक्सर का युद्ध जो था जिसमें अंग्रेजों की विजय हुई और ये तीनों पक्ष जो एक साथ मिले हुए थे ये हो जाते हैं पराजित, जिनके पराजित होने के बाद जो है संधि साइन होती है, जिनमें से एक थी इलाहाबाद की संधि। ठीक, तो इलाहाबाद की संधि जो साइन होती है वो हम ये कह सकते हैं कि इस युद्ध के समाप्त होने के बाद 1765 में होती है, जिसमें जिस संधि में आप जानते हैं अब अंग्रेजों की तरफ से कौन था, रॉबर्ट क्लाइव। और रॉबर्ट क्लाइव ने इस संधि में जो दावेदार बनाया, बातचीत हो रही थी, वो कौन थे, मुगल बादशाह। तो मुगल बादशाह ने इसके तहत जो ये फाइनेंस, मतलब ये फाइनेंस डिपार्टमेंट हो जाता है आपका, जिस तरह से वित्तीय विभाग, ठीक है, राजस्व विभाग, वित्तीय विभाग, ठीक है। तो यहाँ पर ये विभाग जो है, दीवानी विभाग जो है, अंग्रेजों के हाथों में चली जाती है और जो है इसके साथ अंग्रेज जो है काबिल होते हैं मतलब बंगाल में अपनी पावर को स्टैब्लिश करने। इसीलिए तो इन्होंने बंगाल में कलकत्ता को अपनी राजधानी बनाई और उसी के माध्यम से भारत में अपने अंग्रेजी साम्राज्य के पैर पसारे। ठीक है, बाद में जाकर हम देखते हैं काफ़ी लंबे अरसे तक, यानी इस समय से लेकर 1911 तक इनकी राजधानी कलकत्ता रही और बाद में इन्होंने भारत की राजधानी जो थी दिल्ली दरबार, जिसका भी जिक्र मैंने किया था, उसके दौरान भारत की राजधानी दिल्ली कर दी जाती है और अब तक दिल्ली ही है। ठीक है, तो ये था इसका उत्तर, यानी शाह आलम द्वितीय इसका उत्तर है। समझ में आ गया? तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Chishtiya Sufism was established in India by, Bharat में चिश्तिया सूफी मत को स्थापित किया ख्वाजा बदरुद्दीन, ख्वाजा मोइनुद्दीन, शेख अहमद सरहिंद, शेख बहाउद्दीन जकारिया। डरने की जरूरत नहीं, बहुत अच्छे प्यारे नाम हैं, जिनमें से एक प्यारा नाम नजर आता है हमें कौन सा, ख्वाजा मोइनुद्दीन। दरअसल ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो थे, दरअसल ये जब दौर की बात है जब भारत में, भारत में आते हैं कौन, याद कीजिए, भारत में आता है मोहम्मद गौरी। मोहम्मद गौरी के साथ ही ये भारत आ जाते हैं, जहां पर ये काफी प्रभावित थे सूफी सिलसिले से। सूफी सिलसिले में बहुत सारे संप्रदाय, जैसे आप आप जानते हैं कि हमारे हिंदू धर्म में भी अलग-अलग संप्रदाय होते हैं, ठीक है, जैसे रामानुजाचार्य, शंकराचार्य या हम कबीरपंथी, ठीक है। तो ये अलग-अलग जो हमारे विचार के हिसाब से, हमारे धर्म के हिसाब से जो है हमारे अलग-अलग पंथ बने हुए हैं। इसी तरह से सूफी जो आंदोलन था, सूफी आंदोलन में क्या होता है कि ये लोग इस्लाम के विचारों को तो मानते हैं, लेकिन उनके जो जो तौर तरीके थे, जो परंपरावादी प्रतिक्रियाएं थी, उसका खंडन करते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ क्या है, साधना यानी मेडिटेशन को मानते हैं, ठीक है। जिस तरह से भक्ति कॉन्सेप्ट में जो है निर्गुण विचार फॉलो किया जा रहा था या विचार फॉलो कर रहे थे सिंगल गॉड, वन गॉड या मोनोथीज्म, एकेश्वरवाद, इसी तरह से सूफी धर्म में भी ये चीज़ें काफ़ी नज़र आती हैं, जहाँ पर काफ़ी प्रसिद्ध सिलसिले भारत में आते हैं, जिनमें से मतलब जैसे चिश्ती सिलसिला, सोहरावर्दी सिलसिला, कादरी सिलसिला, नक्शबंदी सिलसिला, ठीक है। तो आप जानते हैं कि यहाँ पर सबसे जो प्योर, सबसे ज़्यादा फेमस जो यहाँ पर बहुत प्रचारित हुआ लोगों के बीच में, वो था आपका चिश्तिया सिलसिला, ठीक है। तो भारत में चिश्ती सिलसिले के जो संस्थापक हैं, ठीक है, चिश्ती सिलसिले के संस्थापक भारत में होते हैं वो कौन थे? मोइनुद्दीन चिश्ती, जिन्होंने भारत में आकर, ठीक है, अजमेर को अपना खानका बनाया था। एक सेकेंड, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, ठीक है, जिन्होंने अपना खानका जो है जो बनाया था वो बनाया था अजमेर को। खानका क्या होता है? खानका दरअसल एक ऐसा स्थल होता था जहां पर ये सूफी संत अपना एक निवास स्थान बनाते थे और वहां पर इनके जो अनुयायी हैं इनसे अक्सर मिलने आया करते थे। जो भी कोई परेशानी है उसका समाधान के लिए, उनकी भक्ति के लिए, उनको मानते हुए उनके अगर दर्शन के लिए जो है उस स्थान को विजिट करते थे, ठीक है। तो इनका खानका क्या था? इनका खानका अजमेर था और अजमेर में ही इन्होंने अपना स्थान बनाते हुए वहीं पर रहे और वहीं पर इनके लास्ट में जो है प्राण निकल जाते हैं, इसलिए इनकी जो दरगाह है वो अजमेर में ही स्थित है, ठीक है, अजमेर शरीफ के नाम से, ठीक है। और ये किसके शासनकाल में भारत आते हैं? इस समय भूलिए मत कि अजमेर में शासन था पृथ्वीराज चौहान तृतीय का, ठीक है। तो मोहम्मद गौरी के साथ भारत आए, ठीक, और क्या हो जाएगा? पृथ्वीराज चौहान, पृथ्वीराज चौहान यानी भारत में उस समय शासक थे। पृथ्वीराज चौहान तृतीय के शासन काल में भारत आए। बहुत ही प्रसिद्ध विचारधारा फैल गई थी और आप जानते हैं एक समय था जब अजमेर में इनके प्रतिद्वंदी बढ़ गए थे, लेकिन अपने विचारों से, अपने उद्देश्यों, उपदेशों से इन्होंने उन लोगों को अपना भक्त बना लिया था। तो काफ़ी हद तक प्रभाव था इनका और इसलिए इनकी दरगाह अजमेर में स्थित है। ठीक, इतना ही नहीं बल्कि इन्होंने समा, इन्हें संगीत बहुत पसंद था, इसीलिए ये जो है समा ये लोग क्रिएट करते थे। संगीत में कहते थे कि ईश्वर बसता है, यानी जो भी गॉड है वो उसमें समाते हैं, और इसीलिए कहते थे कि इनके अक्सर जो दरगाह पे समा होता था, जहाँ पर आज आपने देखा होगा कई मूवीज़ में दिखाते हैं ना, जो ख्वाजा मेरे ख्वाजा, जिस तरह से वो लोग अपनी कव्वालियाँ करते हैं, डांस करते हैं, तो वो सब चीज़ें जो है अक्सर यहाँ पर हुआ करती थी, जिसके माध्यम से भक्ति को मतलब एक तरह से कहते हैं ना, उनका जो भक्ति का तरीका था, उनके जो साधना का तरीका था, उसको अचीव करते थे। ठीक है, तो आगे चलते हैं इसी के साथ, और यहाँ पर हम देखते हैं कि नेक्स्ट हमारा आंसर क्लियर हो गया और इसी के साथ हो चुका हमारा आज का सफ़र। लेकिन सफ़र मेरे साथ यहाँ ख़त्म हुआ है, सफ़र तो अभी बाकी है, क्योंकि अब आने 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 वाले हैं आपके साथ बहुत जल्द हिमांशु सर पॉलिटी की मैराथन को लेकर। तो इसीलिए मुझे तो दीजिए अलविदा, लेकिन साथ में हिस्ट्री के बारे में ज़रूर बताइए कैसा रहा सेशन, तो चैट बॉक्स में लिख के बताइए, और भाई सबको अभी भी बताते रहिए कि मैराथन चल रही है। तो मैं चलती हूँ, फिर से मिलूंगी इसी प्लेटफॉर्म पे एक नए सेशन के साथ, तब तक मुझे दीजिए यहाँ से आज्ञा।